दोस्तों जैसा कि मैं आप सभी को कहता हूं, जैसे आप कमेंट करते हो, कमेंट के अकॉर्डिंग मैं आपके फीडबैक पे काम करते हैं और आपके अकॉर्डिंग जॉब लेके आते हैं। अभी जो मेजरली कमेंट आए थे वो तीन पार्ट क्या है। पहला twelfth pass, second you want to build a career, मतलब आप लर्निंग चाहते हो, सीखना चाहते हो, करियर बिल्ड करना चाहते हो। तीसरे कमेंट थे कि आप टॉप जो एमएनसी कंपनी होती है वहां पे अपना करियर बिल्ड करना चाहते हो। तो इन तीनों कमेंट को कंसिडर करते हुए आज की जॉब अपडेट होने वाली है, जहां पे अगर आप 12th पास हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी रहेगी इन्फोसिस, मतलब मल्टीनेशनल आपकी कंपनी होने वाली है और यहाँ पे आपकी करियर ग्रोथ बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली है क्योंकि ये इंटर्नशिप लेवल पे है। यस, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इन्फोसिस की इंटर्नशिप 2022 की अपडेट। अब कैसी इंटर्नशिप है, कैसे अप्लाई करना है, सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को सबसे पहले आपको लाइक करना है और मैक्सिमम लाइक करके उन सभी पर्सन के साथ शेयर करना है जो 12th पास कैंडिडेट है। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर निभाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome back to job vacancy result. मैं Sachin Chauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं इन्फोसिस इंटर्नशिप 2022 की अपडेट। तो सबसे पहले मैं चीज क्लियर करता हूं, इस इंटर्नशिप में कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एवरी 12th पास कैंडिडेट जिसका 60% से ज़्यादा स्कोर है वो अप्लाई कर सकता है। लोकेशन की बात करें, ये ऑल ओवर इंडिया होने वाली है, तो यहाँ पे कोई बैरियर नहीं है, तो एवरी सिंगल कैंडिडेट अप्लाई यहाँ पे कर सकता है। अब यहाँ पे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँ क्या आती है, स्टाइपेंड कितना मिलेगा। काफ़ी सारे लोग मुझे पूछते हैं। देखो, हम कुछ भी करना चाहें वहाँ पे सैलरी और करियर दो चीज़ें आती है। करियर आपका बिल्ड होने वाला है, कंपनी के नाम से ही पता चल रहा है, पर सैलरी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो सैलरी का मैं आपको क्लियरली बता दूं, ऑफिशियली वेबसाइट पे कुछ नहीं लिखा, हमने बहुत ट्राई किया, बहुत पता करवाया, लोगों से कॉन्टैक्ट करे, एचआर से बात करी, तो एक रफली आइडिया मिला है कि अगर आप ये ज्वाइन करते हो स्टाइपेंड जो आपका रहेगा इट इज अप्रॉक्स 25,000। यस, मतलब जितनी सैलरी मिलती है इतना भी आपको स्टाइपेंड यहाँ पे मिल सकता है। स्टाइपेंड इज टोटली डिपेंड करेगा आपके इंटरव्यू पे, आपके एक्सपीरियंस पे। मैं ये नहीं कह रहा एक्सपीरियंस कैंडिडेट की डिमांड है, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, पर अगर आपने कोई पास में प्रोजेक्ट अपना कंप्लीट करा है तो उसकी वेटेज आपको बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। तो जो रियलिटी है डायरेक्टली आपको यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। 12th पास बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं जिनके कुछ प्रोजेक्ट कंप्लीट होते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पे आप दिखा सकते हैं। तो ये सारी वो बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिससे अप्रोक्स आइडिया लगता है जो स्टाइपेंड इज 25,000 पर मंथ। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, इसका सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे पहली चीज़ बता देता हूँ, लिमिटेड सीट है। ऐसा नहीं है कि एवरी सिंगल पर्सन जो अप्लाई करेगा उसके ज्वाइनिंग हो जाएगी। यहाँ पे लिमिटेड सीट है, आप अप्लाई करिए। अगर आप यहाँ पे क्लियर कर देते हैं इनका जो भी एप्लीकेशन का प्रोसीजर है आपका यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। मतलब लिमिटेड सीट वाला पार्ट रहेगा, तो जल्दी से जल्दी आपको अप्लाई भी करना है। सेकंड पार्ट यहाँ पे क्या रहेगा कि यहाँ पे कुछ इनके पर्टिकुलर क्वेश्चन और सर्टिफिकेट रहेंगे जो आपको कंप्लीट करने होंगे, इफ एनी, मतलब ये हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते, ये अभी यहाँ पे डायरेक्टली नहीं बताया गया है। आप ऑफिशियली वेबसाइट पे भी चीजें यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट रहेगा, यहाँ पे कुछ सर्वे होंगे, उनका आपको रिस्पॉन्स करना है, उनको यहाँ पे फिल करना है। मतलब पूरा का पूरा एक प्रोसीजर होने वाला है अच्छा खासा। ऐसा नहीं है कि चुटकी बजाय और इंटर्नशिप मिल गई, Still it is a time taken process, जो रियलिटी है डायरेक्ट मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। देन आपका नेक्स्ट रहेगा परफॉर्मेंस इन इंटरव्यू। यस, आपकी परफॉर्मेंस को भी जज किया जाएगा आपके इंटरव्यू वगैरह के टाइम पे, जो भी चीज़ आपने यहाँ पे टास्क में कंप्लीट करी। तो ये सारा एक तरीके से क्राइटेरिया और स्किल सेट वाला पार्ट होने वाला है। डोंट वरी, ये सारी चीज़ें जब आप ज्वाइन करोगे आपकी मेल आईडी पे भी आएंगी, डिटेल के अंदर वो सारी इन्फॉर्मेशन आप वहाँ पे रीड आउट भी कर सकते हैं। अप्लाई करने का जो यूआरएल लिंक है वो सब चीज़ें आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएंगी। सिंगल क्लिक करके हमारी वेबसाइट पे जाके सारी इन्फॉर्मेशन क्रॉस चेक कर सकते हैं। देन आपको हमारी वेबसाइट पे ऑफिशियली लिंक मिल जाएगा। अगेन अप्लाई ऑफिशियली वेबसाइट पे ही करना है। अप्लाई क्लिक हेयर लिखा रहेगा, क्लिक हेयर पे क्लिक करके आप ऑफिशियली वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। बहुत सारे कैंडिडेट हमारी वेबसाइट पे अप्लाई कर देते हैं, तो मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ वो टाइम टेकन है, आप ऑफिशियली पे प्लीज़ करें। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है। I know काफ़ी सारे कैंडिडेट के मन में ये होगा यार प्रोफाइल कौन सी है, मतलब मुंह उठाया इंटर्नशिप कर लिया, ऐसा तो नहीं होता ना। इंटर्नशिप निकली किसमें, प्रोफाइल क्या है, टाइटल क्या है। तो यहाँ पे ये भी चीज़ सोने पे सुहागा है, क्योंकि एक दो पाँच दस नहीं अड़तालीस प्रोफाइल पे इंटर्नशिप निकली है, मतलब आपके लिए एक ना एक होने वाली है। 48 प्रोफाइल पे इंटर्नशिप निकली है। जब आप यहाँ पे अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करोगे, देन आप क्लिक हेयर पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे 48 की 48 इन्फॉर्मेशन आएगी। तो आप उस पर क्लिक करके जो भी आपको बेटर लगे वो इंटर्नशिप के लिए आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। एंड मेक श्योर जो आप अप्लाई कर रहे हो आपकी अगर क्वालिफिकेशन या आपका इंटरेस्ट या आपका कोई पास वर्क उससे रिलेटेड है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पे अपने पहले वाले टाइम में थोड़ी सी प्रोग्रामिंग करी है तो मैं प्रोग्रामिंग के अकॉर्डिंग जा सकता हूँ। वैसे तो ये non coding इंटर्नशिप होने वाली है तो don't worry about this part, पर मैंने डिजाइनिंग करी है, ठीक है, या मैंने डाटा एनालिस्ट का प्रोग्राम कराया, मुझे एक्सेल आता है, तो मैं उसके अकॉर्डिंग ही इंटर्नशिप को वहाँ पे सिलेक्ट करूंगा जिससे मेरे सिलेक्शन के चांसेस इंक्रीज हो जाएं। तो जैसे ही मैं क्लिक करूंगा देन आपको यहाँ पे अपनी डिटेल इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी और मेक श्योर अपनी डिटेल इन्फॉर्मेशन के अंदर अपनी क्वालिफिकेशन को इस तरीके से रिप्रेजेंट करें कि वो कि जो आपका स्किल है और जो डिमांड करी जा रही है वो दोनों चीज़ें वहाँ पे मैच हो जाएं। सो आई होप सो आपको सारे डाउट्स कंप्लीट हो गए होंगे। स्टिल अगर कुछ भी मन में डाउट आता है तो डोंट वरी, नीचे जो कमेंट सेक्शन है वो आप लोगों के लिए, आप कमेंट करके अपने सारे डाउट मेरे से पूछ सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट भी है तो जल्दी से जल्दी यहाँ पे जरूर आप अप्लाई करें। मैं Sachin Chauhan आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।